इस फेस्टिवल पे एक और हमने आज स्वीट की रेसिपी डाली जिसका नाम है छेना पुलाव। तो जाहिर सी बात है कि छेना पुलाव बनाने के लिए हमें छेना की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे हमने छेना की रेसिपी नहीं डाली है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम छेना जलेबी का लिंक डाल देंगे, वहाँ आप लोग छेना बनाने की रेसिपी सर्च कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम दूध लिया था और उसे हमने फाड़ के छेना तैयार कर लिया है। तो हमें हाथ से बहुत ज़्यादा इसे मसल कर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, तो डायरेक्ट हम इसे जार में डाल देंगे और इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून मैदा और वन पिंच ऑफ इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। और इस क्योंकि इसे हमें बहुत स्मूथ सा इसका टेक्सचर चाहिए, तो ये देखिए बस इसे हमें मिक्स करना है, बहुत देर तक इसे चलाना नहीं है। देखिए कितना स्मूथ सा ये तैयार हो गया है। तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसे हम साइड कर देंगे। अब हमें शुगर सिरप बनाने की ज़रूरत है, तो एक बाउल यहाँ पे हमने चीनी लिया है, तो इसे हम पतीले में डाल देंगे। और जिस बाउल से हमने चीनी लिया है इसी रेशियो में हम इसी बाउल से एक बाउल पानी डालेंगे। तो हमें चाशनी वगैरह की कोई टेंशन नहीं है, बस चीनी को मेल्ट हो जाने तक हम इसे पका लेंगे। इसमें दो इलायची भी तोड़कर हम डाल देंगे, इससे फ्लेवर इसके बहुत अच्छे आ जाएंगे। तो इस तरह से हमने डाल दिया है और इसे हम लो फ्लेम पे रख देंगे। तो जब इसमें अच्छे से उबाल आ गया है तो ये देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये घुल गया है और ये चाशनी हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो इसमें हमने थोड़ा सा लेमन जूस डाल दिया है और इसे हम साइड पे ढक करके रख देंगे। तो अब हमें फटाफट से छेना पुलाव बनाना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे फ्राई पैन में तेल चढ़ाया है। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, इसे मीडियम गर्म करेंगे। और एक जो छोटा वाला ग्रेटर होता है ना, वो हम ले लेंगे और इस तरह से उसके ऊपर छेना के मिक्सचर को डालकर इस तरह से प्रेस करते हुए जिस तरह से सेव तैयार करते हैं उसी तरह से हम इसमें डाल देंगे। जितना बड़ा फ्राई पैन है उसी हिसाब से डालें, बहुत ज़्यादा ऊपर मोटा ना करें। तो इस तरह से हमने इसे फैला कर डाल दिया है। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। अब एक मिनट तक हम इसी तरह से छोड़ देंगे और इसे हम बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। एक मिनट के बाद ही हम देखेंगे कि ये जब चम्मच डालेंगे तो पता चलेगा कि क्रिस्प होने लगे हैं। तो अब हम इसे उलट पुलट करके फटाफट से एक मिनट और मुश्किल से लगेंगे और ये क्रिस्प हो जाएंगे। इसके कलर हमें चेंज नहीं करने हैं। तो इस तरह से ये क्रिस्पी हो गया है। तो हम दो मिनट में इसे निकाल लेते हैं और निकाल कर इसे हम डायरेक्ट चाशनी में डाल देंगे जो हमने बनाकर रखा है। और इसी तरह से बाकी बचे हुए छेना से भी हम छेना पुलाव बनाकर तैयार करते जाएंगे और उसमें डालते जाएंगे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सारे शुगर सिरप इसमें ऑब्जर्व हो गए हैं, लेकिन फिर भी एक्स्ट्रा इसके अंदर चाशनी है। तो इसके लिए हम एक छन्ने को बाउल पे रखेंगे और इसके ऊपर सारे इस बने हुए अपनी मिठाई को डाल देंगे। आधे घंटे तक इसी तरह से हम बिल्कुल भी इसे छोड़ देंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि ये बनकर तैयार हो गया। सारे इसके एक्स्ट्रा जो शुगर सिरप है वो निकल गए हैं।